UPSC 2020 के CSAT में ये सवाल आता है कि 1, 2, 3, 4, 5 इन 5 डिजिट्स को यूज़ करके आप कितने सारे प्राइम नंबर्स बना सकते हो शर्त ये है कि ये 5 डिजिट्स के प्राइम नंबर्स में इन में से कोई भी नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए लेट से 1, 2, 2, 3, 4 नहीं लिख सकते क्योंकि इसमें 2 रिपीटेड है तो देखो प्राइम नंबर्स क्या होता है ऐसे नंबर जो केवल 1 से डिवाइड होते है या खुद से डिवाइड होते है अब इसमें मेरे दिमाग की एक बत्ती जली कि 1, 2, 3, 4, 5 ही यूज करना है तो अल्टी पल्टी करके कुछ भी लिख लो अगर इन सभी नंबर्स को हम सम कर दें 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 सम आ रहा है 15 अब इसमें से कोई भी नंबर कैसा भी लिखा हो हर बार सम तो 15 ही आएगा और बच्पन में हमने एक पढ़ा हुआ है कि कोई भी नंबर का सम अगर 3 से डिवीजिबल है तो वो पूरा का पूरा नंबर भी 3 से डिवाइड हो जाएगा मतलब कोई भी number लिख लो उसका sum तो 15 ही आना है और कोई भी number चुकि 15 3 से divisible है तो वो number भी 3 से divide हो जाएगा इसका मतलब है कि हर number 3 से divide हो जाएगा तो कोई भी number प्राइम रंबर रहेगा ही नहीं answer 0 आएगा 0